नमस्कार आप देखरें अपना बिहार मैं हूँ आपके साथ विभाव पाध्याए नैपाल में शुकरवार से हो रही बारिश के बाद बेहार में एक बार फिर से बार जैसे हाला थे कोसी बराज से 5,21,455 क्योसिक पानी का डिस्चार्ज हो रहा है कोसी बराज के सभी 56 गेट को खोल दिया गया है लगातार बढ़ रहे जलस्तर को देखते हुए तटबंधों की सुरक्षया के लिए जलसंसाधन विभाग के अधिकारी और अभियंता हाई अलर्ट पर है इलाकों में कैंप लगाकर निगरानी की जा रही है लोकों से सावधानी बरत में और सुरक्षत स्थानों पर जाने की अपील इस वक्त लगातार हो रही है तो यह तस्वीर देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पानी का प्रवाह कितना तेज है इस वक्त कोसी बराज के 56 के 56 गेट खोल दिये गया है लोकों से लगातार माइकिंग के जरीए यह अपील की जा रही है कि अगर आप निचले इलाके में रहते हैं तो यह पानी का जो वेग है वो आपके इलाके तक पहुँचे उससे पहले आप सुरक्षत स्थानों की तरफ पलायन कर जाए तो 56 फाटक देखे खोल दिये गया है कि उसी बराज के लगातार लोकों से माइकिंग के जरीए अपील भी और मॉनीटरिंग भी की जा रही है ताकि कहीं पर भी तटबंधों के उपर इसका दबाव अगर बन रहा हो तो उसे वक्त रहते पहले से दुरुस्त किया जा सके फिलाल ये तस्वीर देखकर आपको इस सिती की गंभीरता का अंदाजा जरूर लग रहा होगा हमारे साथ इस वक्त ज्यादा जानकारी के साथ अमित जोड़ चुके हैं सोपाल से अमित जरा ये बताएए चुकि अब पानी का जो प्रवा है ये धीरे धीरे आगे नदियों तक पहुँचेगा कई निचले इलाकों तक पहुँचेगा इस वक्त एहतियाती क्या कुछ कदम उठाए जा रहे है लेकिन सबसे चिंटा जनक विसे हैं कि तट्वन के भीतर जो लोग है वह बाहर जब तक नहीं आते हैं तब तक परसासन के लिए चिंटा का स्वब बना रहेएगा वो लोग अभी तक बाहर नहीं निकले हैं और लगातार पानी जो है पांचला के तालीस जार क्यूसेग पर पहुँच चुका है लेकिन एक राहत की बात जो सामने आ रही है जो पहले 30-40,000 किसेग लगाता था अब उसमें थोई कमी आई है तो धीरे-दीर अब लगता है कि धीरे-दीर स्थिती समानी होनी चाहिए लेकिन फिलाल जो इतना पानी आया है तो वो तो तटबंद के भीतर के इलाके में धीरे-दीर फाइल आमित लोग जो तटबंद के पानी के बीच में रहते हैं इसी में जी चाहिए जो प्यानी के लिए सम उसली है ठीर स्थिती अब लेकिन पहले उन लोगों को विंद शाता थीरे-दीर स्थिती आप इससे पहले बहीता थी से क्धितने बहर हुए इससे कर दोर। पांद कर जाएगा उसा कि द्मतर में पा प्रशासन लगातार आज भी कर दो रहाँ चैंप में आए और उनके लिए सारी प्रवस्ताइए ची जा रही है लोगों की परिशानी क्या है लोग क्या चाहते क्या है प्रवस्ताइए चाहते हैं लोगों को लग रहा है कि इसी तरीके से समानी हो जाएगी पानी तरीके से पोसी में जो बड़ा 800 किलोमेटर का एडिया उसे पानी जो फैलेगा तो बहुत लोग यही मान के चल रहा है तो बहुत जादा कुछ दिक्कत भी होने वाली तो उनको लो मिल्कुल यान इस वक्त प्रशासन के टीम के जवाब देही दोरों ज्यादा हो जाती है कि लोगों को इस बात के लिए मनाया जा सके कि भाई जितना पानी का डिस्चार्ज हुआ है वो पानी अगर आपके इलाके तक पहुंसता है तो तटबंद के अंदर रहने वाले लोगों के लिए परिशानी हो सकती इस भी एहतियात के तोर पर लोगों को वहां से वक्त रहते हटाया जा सके बहुत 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 शुक्रे आमि सब इश्यू मीड में लगतार सत अपने गरानी कर रहे हैं सब जगह प्रयास रथ है बैराज से लेके उसके डाउन में उसके अप में एव्रिवेर हमारे डिपार्टमेंट की जितने भी ऑफिसर्स हैं वो सब पूरी तरह मुस्तायद हैं तैना जिस तरह डिस्चार्ज का अ पार्टमेंट बत्रिशा पानी तो गुजर ही रहा है और अभी और भी गुजर है कोई दिकत नहीं है तो प्रयास तो हम लोग कर रहे हैं तो कुछ कमी नहीं है तो वालमिकी नगर गंडक बराज पर लगतार जलस्तर का दबाव बढ़ रहा है गंडक बराज सिफ लहाँ 4 लाग क्योसिक पानी का डिस्चार्ज हो रहा है वही नैपाल की नारायनी नदी का जलस्तर बढ़ कर यहां पर इस सितिती देखी कि इसकदर गंभिर दिखती है क् कि 6,50,000 क्योसिक पानी का डिस्चार्ज यहां पर इस वक्त हो रहा है और बालमिकी नगर बराज से हालात की जानकारी दे रहे न्यूज 18 संबादता मुन्ना राज जलस्तर बेखाद बालमिकी नगर बराज पर बढ़ते जलस्तर के बाद विलहाल सभी 35 को खूल दिया गया है और पर बढ़ पर बिभाग के टीम को रखा गया और बालमिकी बात करें तो कोई लेबल पर जिलाप्रसासन की ओर से बैटेक की जा रहे है और निचले हिलाग पो बेकाबू हो रहे हैं जिसके बाद गंड़क नदी का जलस्तर भी बढ़ रहा है और गंड़क बनाज के फाटकों पर बढ़ते दबाव के बाद यहां पर अधियांताओं की टीम लगतार कैम्प कर रही है तो फिलहार लगतार गंड़क नदी का जलस्तर बढ़ रहा है और बा तो नैपाल के तरह इलाकों में हो रही लगतार भारी बानिश के बाद गोपाल गंच में गंडक नदी का जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है। तो लेकर हर स्थिती से निपटने के लिए तैयार है। करने के लिए पहुचे हैं सतर घाट यही वह सतर घाट है जहां पर एक बार सतर घाट पूल का एप्रोस सड़क जो है कट गया था और ऐसे में इस वक्त जो है हालात का ज़्याजा लेने के लिए पहुचे हुए हैं इससा सीच्वाइब आता गिए तो उच्छा स्थान पर उसको शिफ्ट करें और वहां पर जो सरकार द्वारा प्रस्तावीत है जो इसको अपील की जारी जो निचले इलाके में अपील किया रहा है तो आप खाली कर दें उच्छा स्थान पर अब्रूस तरह बनाएंगे वह संभावित बाण को लेकर जीला प्रसासन पुरी तरह से अलट है निउजटीन भी निचले इलाके में बसे लोगों से अपील कर रहा है कि वह समय से बाहर निकलकर उचे अस्थानों पर सरण लें और प्रशासन की ओर से भी अपील लगतार की जारी जो लोग निचले इलाके में बसे हुए वो सुरक्षित जो है उची अस्थानों पर सरण लें ऐसे में गोपाल गंज प्रशासन की पूरी टीम इस वक्त बाढ़ को लेकर अलट और मुस्तेद है गुविन कुमार निउजटीन गोपाल गंज कोजी और नैपाल की इलाके में भारी भारिश के बाद कोजी बरा से पानी छोड़ा जा रहा है और पानी छोड़े जाने की वज़ों से पश्विम चमपारन के निचले इलाकों में बाढ़ जैसे हालाद है महाचामी पंचार चमपारण के चकदहवा गाउं में पानी घुस गया है और बाड जैसे सिती बन गई है यहाँ सडक डूबी हुई है और घरों में लोकों के पानी प्रवेश कर गया है बेतिया के नरकटिया घंज में पिछले दो दिनों से हो रही बारिश से पाहाडी नदिया इस वक्त उफान पर है मुसलाधार बारिश के बाद सैकडो एकड़ फसल पानी में डूब कई है गाउं जलमक रहे रामनगर के इलाके में मसान नदि इस वक्त उफान पर है दर्जनों गाउं में पानी प्रवेश कर चुका है और अब लोकों को माइकिंग के जरिए सावधानी बरतनी की सलाह दी जा रही है लगातार मुशाजार बारिश के कारण कल से जो बारिश हो रहा है उसे जो है हमारे सहरी शेत्र के बगल में जो नदी है उफान पर है तो डर सका रहा है कि कभी भी बार आ सकती है तो नैपाल के तरह इस शेत्र में भारी बारिश के बाद अररिया की बकरा नदी उफान पर आ गई है पलासी प्रकंड के धर्म गंच और पिपरा बिजवार पंचायत के 6 से ज्यादा गाओं के निचले इलाकों में नदी का पानी फैल गया है धर्म गंच से महरो चौक जाने वाली मुख्य सडक पर 3-4 फिट तक दिखे पानी बहरा है हालात का जैसार या निउसेटिन संबादाता सतीश कुमार ने पाल की तराई में लगातार हो रही बारिस के बाद इस्ति बत्तर है तस्वीर दरसल अरडिया के पलासी प्रकंड के धर्म गंच गाओं की है और देख सकते हैं या बकरा नदी का जो पानी है कितनी तेजी से जो है गाओं में प्रवेश कर रहा है और घरों को डुबो रहा है यह है सारे वाड तेरों ही वाड पानी से और गाओं जो है भरा हुआ है इस इलाके में जो है बकरा नदी का पानी प्रवेश कर गया है बाहर आ गई है अब इंतजार है उन्हें प्रसासन के मदद की सतीश कुमार न्यूज 18 पलासी अरडिया और अब नज़र दूसरी खबरों की तरफ तुभे आरबी जपी अत्यक्ष दिलीब जैस्वाल तेजस्वी आदो पर जम कर बड़ से हैं दिलीब जैस्वाल के बयान के बाद अब सियासी बवाल मच गया है स्मार्ट मीटर पर आरचेडी के आंदोलन पर दिलीब जैस्वाल तेजस्वी आदो पर जम कर भड़ास निकालते हुए नसर आये तेजस्वी पर दिलीब जैस्वाल के बयान के बाद ये बवाल मच आदो बार बार स्मार्ट मीटर को लेकर सवाल खड़े कर रहे है प्रिपेड जैस्वी आदो पर जोरदार हमला किया तो दिलीब जैस्वाल के बयान पर आर जेडी ने नाराज़ की जायर की है प्रवक्ता एजाज जैस्वाल को नसीहत दे आर जेडी ने कहा कि इस तरह की भाशा से बचना जरूरी है लोकों को ऐसी भाशा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए बाते उनको सुभा नहीं देती है उनको पता होना चाहिए कि जनता और जनता के सवाल को उठाना परतिपक्ष का करतव बनता है स्मार्ट मीटर के नाम पर कहीं ना कहीं उभोकताओं के साथ जुल्म और ज्यात्ती हो रही है उस में